GK Masti m s में आप लोगों का फिर एक बार स्वागत है। जनरल इंग्लिश लूसेंट का जो पहला टॉपिक है सिंटैक्स, उसके हम लोगों ने दो भागों में छब-, पच्चीस रूल्स पढ़ लिए हैं। आज छब्बीस रूल से स्टार्ट करते हैं। टाइम को वेस्ट ना करते हुए सीधे चर्चा पर आते हैं। रूल नंबर छब्बीस कह रहा है कि a number of, a large of, a great number of, large number of का प्रयोग बहुत अनिश्चित संख्या के अर्थ में होता है। बहुत यानी अनिश्चित संख्या के अर्थ में होता है। इसके बाद हमेशा बहुवचन संज्ञा का प्रयोग होता है और इसका प्रयोग सेंटेंस के सब्जेक्ट के रूप में होने पर इसके साथ बहुवचन क्रिया का प्रयोग होता है। A number of, a large of, a great number of, large number of का प्रयोग बहुत अनिश्चित संख्या के अर्थ में होता है। इसके बाद हमेशा बहुवचन नाउन का प्रयोग होता है। इन सब के बाद a number of, a large of, a great number of, large number of, इनके बाद हमेशा बहुवचन नाउन का प्रयोग होता है और सेंटेंस के सब्जेक्ट के रूप में होने पर इनके साथ बहुवचन क्रिया भी आती है। जैसे number of students was present, ये गलत होगा, सही होगा a number of students were present, बहुवचन क्रिया लगेगी। लेकिन दी नंबर ऑफ का प्रयोग एक निश्चित संख्या के अर्थ में होता है। इसके बाद प्लूरल नाउन का प्रयोग होता है। ए नंबर ऑफ अनिश्चित संख्या के लिए और दी नंबर ऑफ एक निश्चित संख्या के लिए। इसके बाद प्लूरल नाउन का प्रयोग होता है तथा इसके प्रयोग सेंटेंस के सब्जेक्ट के रूप में होने पर इसके साथ सिंगुलर वर्ब का प्रयोग होता है। तब इसके साथ किसका? सिंगुलर वर्ब का प्रयोग होता है जब दी नंबर ऑफ आता है और भले ही प्लूरल नाउन का दिया हो। जैसे the number of boys are forty, तो गलत हो जाएगा। ए नंबर ऑफ बॉयज होता तो बहुवचन क्रिया ठीक थी, लेकिन the number of boys are forty ये गलत है। The number of boys is forty सही होगा। रूल नंबर सत्ताईस कह रहा है the amount of, a large amount of, a great deal of, a good deal of, अगर इनका सबका अर्थ बहुत होता है, a great a amount of, a large amount of, a great deal of, a good deal of, इनका सबका अर्थ बहुत होता है, अनिश्चित मात्रा। और इनके बाद में the amount of, a large amount of, a great deal of, a good deal of, इनके बाद में अगर सिंगुलर का अनकाउंटेबल नाउन का प्रयोग, सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन का प्रयोग वाक्य के सब्जेक्ट के रूप में होने पर इसके साथ सिंगुलर वर्ब का प्रयोग होता है।
The amount of, a large amount of, a great, a great deal of, a good deal of, ये अनिश्चित मात्रा में बहुत इनका अर्थ होता है। उनके बाद सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन का प्रयोग सेंटेंस के सब्जेक्ट के रूप में होने पर इसके साथ सिंगुलर वर्ब का प्रयोग होता है, इसके साथ सिंगुलर वर्ब का प्रयोग होता है। जैसे the amount of money is not sufficient, the amount of आया, मनी सिंगुलर अनकाउंटेबल आया और क्रिया सिंगुलर ही इनके बाद आएगी जब सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन इनके सबके बाद में आएगा। The amount of, a large amount of, a great deal of या a good deal of. Rule number 28 कहता है बोथ, सेवरल, वेरियस का प्रयोग सेंटेंस के सब्जेक्ट के रूप में हो। बोथ, सेवरल, वेरियस का प्रयोग सेंटेंस के सब्जेक्ट के रूप में हो तो इसके साथ प्लूरल वर्ब का प्रयोग होता है, तो इसके साथ प्लूरल वर्ब का प्रयोग होता है अगर ये बोथ या सेवरल या वेरियस इनका प्रयोग सब्जेक्ट के रूप में हो, इतना ध्यान रखिएगा। जैसे there are two girls in my flat and both are extremely beautiful, है ना, तो फिर बोथ ही नहीं होगा। रूल नंबर 29 कहता है कि बोथ, सेवरल, वेरियस के बाद में अगर प्लूरल नाउन आए, मतलब अगर यही सब इनके बाद कोई नाउन आए तो, तो बहुवचन के रूप में होता है, लेकिन अगर इनके बाद कोई बहुवचन संज्ञा का प्रयोग हो सेंटेंस के सब्जेक्ट में तब भी इनके साथ बहुवचन का ही, बहुवचन क्रिया का ही प्रयोग होगा। जैसे बोथ गर्ल्स आर ब्यूटीफुल, चाहे ये सब्जेक्ट के रूप में खुद हो चाहे इनके बाद बहुवचन संज्ञा आए तब भी इनके साथ क्रिया बहुवचन ही प्रयोग की जाएगी। रूल नंबर 30 कह रहा है कि both of, several of, various of के बाद में अगर बहुवचन नाउन आए या बहुवचन प्रोनाउन आए, ध्यान दें, both of, several of, various of के बाद में बहुवचन संज्ञा या बहुवचन सर्वनाम का प्रयोग सेंटेंस के सब्जेक्ट के रूप में हो, सेंटेंस के सब्जेक्ट के रूप में हो, इनके बाद बहुवचन संज्ञा आए या बहुवचन सर्वनाम आए और सेंटेंस के सब्जेक्ट के रूप में हो तो इसके साथ बहुवचन क्रिया का ही प्रयोग होता है। जैसे both of the students are intelligent, both of the students are intelligent. Rule number 31, few, a few, very few, few या ए फ्यू या वेरी फ्यू, इनमें से कोई एक या इनमें से कोई एक आएगा, few, a few, very few, और फिर उसके बाद अगर प्लूरल नाउन आए उसके बाद प्लूरल नाउन आए तथा few of, a few of, very few of के बाद में प्लूरल नाउन या प्लूरल प्रोनाउन का प्रयोग सेंटेंस के सब्जेक्ट के रूप में हो तो फिर इसके साथ बहुवचन क्रिया ही आती है। Few, a few, very few, few, a few, very few के बाद में अगर बहुवचन संज्ञा तथा फ्यू ऑफ या ए फ्यू ऑफ या वेरी फ्यू ऑफ के बाद में बहुवचन संज्ञा या बहुवचन सर्वनाम का प्रयोग सेंटेंस में सब्जेक्ट के रूप में हो तो फिर इसके साथ बहुवचन क्रिया ही आती है। जैसे many were punished but a few were guilty, a few आया तो फिर बहुवचन क्रिया आएगी इनके बाद। नोट में दिया गया है कि फ्यू का प्रयोग नगण्य यानी अल्प या नहीं के बराबर के अर्थ में नंबर का बोध कराने के लिए होता है। फ्यू का प्रयोग नगण्य, अल्प, नहीं के बराबर के अर्थ में नंबर का बोध कराने के लिए प्लूरल काउंटेबल नाउन के पहले, प्लूरल काउंटेबल नाउन के पहले नंबर एडजेक्टिव के रूप में होता है या निगेटिव मीनिंग रखता है। जैसे I have read few books, तो इसका मतलब है मैंने नहीं के बराबर पुस्तकें पढ़ी हैं। ये निगेटिव का अर्थ रखता है, इसमें नाट नहीं है लेकिन होता है ये निगेटिव सेंटेंस है। ए फ्यू का प्रयोग कुछ के अर्थ में, ए फ्यू का मतलब कुछ के अर्थ में संख्या का बोध कराने के लिए प्लूरल काउंटेबल नाउन के पहले न्यूमरल, न्यूम, नंबरल एडजेक्टिव के रूप में होता है तथा यह पॉजिटिव मीनिंग रखता है। ए फ्यू जो है ये कुछ के अर्थ में नंबर का बोध कराने के लिए प्लूरल काउंटेबल नाउन के पहले न्यूमरल एडजेक्टिव के रूप में होता है या पॉजिटिव मीनिंग रखता है। जैसे I have read a few books, मैंने कुछ पुस्तकें पढ़ी हैं। अब तीसरा रूल कहता है दी फ्यू, दी फ्यू का प्रयोग जो कुछ संज्ञा में, दी फ्यू का प्रयोग जो कुछ संख्या में है का पूरा पूरा सबका सब के अर्थ में बोध कराने के लिए प्लूरल काउंटेबल नाउन के पहले न्यूमरल एडजेक्टिव के रूप में होता है या पॉजिटिव या निगेटिव मीनिंग रखता है। पॉजिटिव भी निगेटिव दोनों में। जैसे I have read the few books I had, जो कुछ संख्या में पुस्तकें थीं मैंने पूरा का पूरा पढ़ लिया है। रूल नंबर बत्तीस कहता है, ये तो इकतीस रूल था, रूल नंबर इकतीस, बत्तीस रूल नंबर कहता है कि नन, नन ऑफ के बाद में अगर सिंगुलर अनकाउंटेबल संज्ञा है, नन, नन ऑफ के बाद में सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन का प्रयोग सेंटेंस के सब्जेक्ट के रूप में हो तो इनके साथ सिंगुलर वर्ब का प्रयोग होता है। ध्यान दें, नन या नन ऑफ के बाद में सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन का प्रयोग सेंटेंस के सब्जेक्ट के रूप में हो तो इसके साथ सिंगुलर वर्ब का प्रयोग होता है। जैसे none has gone yet, singular verb. अब नहीं भी है, अगर यही सब्जेक्ट के रूप में हो तब भी एक वचन में आया, जैसे इसके बाद कोई नाउन नहीं है तब भी एक वचन में यूज किया गया। अगर none of this money singular uncountable noun है तब भी एक वचन, none of this money जब योर्स। अब नोट इसका कह रहा है, रूल नंबर बत्तीस का नोट कह रहा है, नोट कह रहा है जबकि नन ऑफ प्लूरल नाउन या प्लूरल प्रोनाउन का प्रयोग, नन ऑफ तथा इसके बाद प्लूरल नाउन, नन ऑफ के बाद में प्लूरल नाउन या प्लूरल प्रोनाउन का प्रयोग सेंटेंस के सब्जेक्ट के रूप में हो तो इसके साथ सिंगुलर या प्लूरल वर्ब का प्रयोग होता है। सिंगुलर या प्लूरल वर्ब का प्रयोग होता है, लेकिन सिंगुलर वर्ब का प्रयोग करें जो बेहतर होता है। होते दोनों हैं लेकिन सिंगुलर का प्रयोग करना चाहिए। नन ऑफ के बाद में अगर प्लूरल नाउन या प्लूरल प्रोनाउन का प्रयोग सेंटेंस के सब्जेक्ट के रूप में हो। नन का प्रयोग दो से अधिक में से कोई भी नहीं के अर्थ में होता है, दो से अधिक व्यक्तियों या वस्तुओं के लिए होता है, या निगेटिव वर्ड है, इसीलिए इसके साथ निगेटिव वर्ड जैसे नो, नॉट, नेवर इत्यादि का प्रयोग नहीं होता है। जबकि नन के साथ निगेटिव वर्ड का प्रयोग होने पर सेंटेंस का सेंस अफर्मेटिव हो जाता है। एनी या एनी वन का प्रयोग दो से दो से अधिक में से कोई एक के अर्थ में दो से अधिक व्यक्तियों या वस्तुओं के लिए होता है। एनी के साथ सिंगुलर या प्लूरल वर्ब का प्रयोग होता है, लेकिन सिंगुलर वर्ब के प्रयोग को बेहतर माना जाता है। जैसे does any of them know, ये ज़्यादा प्रचलन में है। रूल नंबर तैंतीस क्या कहता है? रूल नंबर तैंतीस कह रहा है कि आल का प्रयोग एवरीथिंग के अर्थ में हो तो सिंगुलर माना जाता है, प्रत्येक चीज या सब कुछ के अर्थ में हो। आल का प्रयोग एवरीथिंग के अर्थ में हो तो इसे सिंगुलर माना जाता है तथा इसके सिंगुलर वर्ब का प्रयोग होता है। लेकिन आल का प्रयोग व्यक्तियों या वस्तुओं की संख्या का बोध कराने के लिए हो तो प्लूरल माना जाता है तथा इसके साथ प्लूरल वर्ब का प्रयोग होता है। आल का प्रयोग एवरीथिंग यानी प्रत्येक चीज सब कुछ के अर्थ में हो तो इसे सिंगुलर माना जाता है और क्रिया भी सिंगुलर आती है। लेकिन आल का प्रयोग व्यक्तियों या वस्तुओं की संख्या का बोध कराए तो फिर प्लूरल माना जाता है और क्रिया भी प्लूरल आती है।
All, all of, not all of के बाद में अगर सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन का प्रयोग हो, ऑल, ऑल ऑफ या नॉट ऑल ऑफ का प्रयोग, ए नॉट ऑल ऑफ के बाद में सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन का प्रयोग हो सेंटेंस के सब्जेक्ट के रूप में, तो इसके साथ सिंगुलर वर्ब का प्रयोग होता है। तो इसके बाद सिंगुलर वर्ब का प्रयोग होता है। All, all of, not all of के बाद में सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन का प्रयोग हो सब्जेक्ट के रूप में, तो फिर इसके साथ सिंगुलर वर्ब आती है। जैसे all the money has been spent. लेकिन ऑल या ऑल ऑफ या नॉट ऑल ऑफ के बाद में अगर प्लूरल काउंटेबल नाउन का प्रयोग सेंटेंस के सब्जेक्ट के रूप में हो, प्लूरल काउंटेबल नाउन का प्रयोग सेंटेंस के सब्जेक्ट के रूप में हो, तो इसके साथ प्लूरल वर्ब का प्रयोग होता है। तो इसके साथ प्लूरल वर्ब का प्रयोग होता है। जैसे all of the students were late, है ना, बहुवचन का हो तो बहुवचन इनके बाद ऑल, ऑल ऑफ और नॉट ऑल ऑफ। एक वचन अगर नाउन हो अनकाउंटेबल नाउन, तो फिर एक वचन आता है क्रिया। रूल नंबर चौंतीस कहता है नीचे दिए गए टेबल को ध्यान से पढ़ें। नो, ये सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन है तो वर्ब भी सिंगुलर वर्ब आएगी। नो सिंगुलर काउंटेबल नाउन है तो सिंगुलर वर्ब। वर्ड अगर नो है और इसका अर्थ अगर प्लूरल काउंटेबल नाउन में तो plural verb. Little, a little, the little अगर सिंगुलर इनके बाद में, जैसे ध्यान दिया जा रहा है little, little, a little, the little के बाद में अगर सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन आ रहा है, सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन आ रहा है तो सिंगुलर वर्ब इनके साथ यूज होगी। अब little of, a little of और दी लिटिल ऑफ के बाद में सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन आ रहा है तो फिर सिंगुलर वर्ब का प्रयोग होगा। Little of, a little of, the little of के बाद में अगर इट, दिस, दैट आ रहा है या एवरीथिंग आ रहा है, इट, दिस, दैट या एवरीथिंग आ रहा है तो फिर सिंगुलर वर्ब का प्रयोग होगा। मच या नॉट मच के बाद में अगर सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन आ रहा है, मच या नॉट मच के बाद में सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन आ रहा है तो फिर इसके साथ में क्रिया सिंगुलर वर्ब ही यूज होगी। मच ऑफ और नॉट मच ऑफ के बाद में अगर सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन आ रहा है तो इसके साथ क्रिया सिंगुलर वर्ब ही यूज होगी।
One third of, two thirds of, three fourth of, the rest of, a quarter of, part of, ten percent of, twenty percent of, thirty percent of के बाद में अगर सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन आ रहा है तो फिर इसके साथ क्रिया सिंगुलर वर्ब ही आएगी। One third of, two thirds of, three fourth of, the rest of, a quarter of, part of, ten percent of, twenty percent of, thirty percent of के बाद साथ में अगर बाद में अगर सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन आए तो फिर इसके साथ सिंगुलर वर्ब ही प्रयोग की जाएगी। One third of, two thirds of, three fourths of, the rest rest of, a quarter of, part of, ten percent of, twenty percent of, thirty percent of के बाद में अगर प्लूरल काउंटेबल नाउन आए, प्लूरल काउंटेबल नाउन आए तो फिर प्लूरल वर्ब ही आएगी। मोस्ट या मोस्ट ऑफ या सम या सम ऑफ, हाफ या हाफ ऑफ, एनफ या enough of, not enough of, plenty of या ए लॉट ऑफ या लोट्स ऑफ के बाद में अगर सिंगुलर अनकाउंटेबल आए नाउन तो फिर सिंगुलर वर्ब आती है। Most, most of, some, some of, half, half of, enough, enough of, not enough of, plenty of, a lot of, lots of के बाद में अगर प्लूरल काउंटेबल नाउन आए तो फिर इसके साथ में वर्ब प्लूरल वर्ब ही आती है। दी परसेंटेज ऑफ के बाद में अगर सिंगुलर अनकाउंटेबल आए या प्लूरल काउंटेबल आए तो भी दी परसेंटेज ऑफ के बाद में चाहे सिंगुलर अनकाउंटेबल आए और चाहे प्लूरल काउंटेबल नाउन आए तब भी सिंगुलर वर्ब ही रहेगी। मोर देन वन के बाद में सिंगुलर काउंटेबल नाउन आए तो सिंगुलर वर्ब का प्रयोग। मोर देन टू या थ्री के बाद में प्लूरल काउंटेबल नाउन आए तो प्लूरल वर्ब का प्रयोग। मोर के बाद में प्लूरल काउंटेबल नाउन आए और उसके बाद देन वन हो, मोर के बाद में प्लूरल काउंटेबल नाउन आए, ध्यान रखना, मोर के बाद में प्लूरल काउंटेबल नाउन आए और उसके बाद देन के बाद वन हो तो फिर इसके साथ क्रिया प्लूरल वर्ब ही यूज होती है। दी एडजेक्टिव बीकम के बाद में प्लूरल नाउन आए तो प्लूरल वर्ब यूज होगी। वन या टू के बाद में प्लूरल कॉमन नाउन आए, काउंटेबल नाउन आए, प्लूरल काउंटेबल नाउन आए तो वर्ब प्लूरल वर्ब ही यूज होगी। दी मेजोरिटी के बाद आए, दी मेजोरिटी या ए मेजोरिटी या ए मिनोरिटी ऑफ के बाद में प्लूरल काउंटेबल नाउन आए तो प्लूरल वर्ब ही यूज होगी। नाउन के बाद प्रीपोजिशन आए और फिर सेम नाउन आए, नाउन फिर प्रीपोजिशन फिर वही नाउन फिर आए तो फिर सिंगुलर वर्ब यूज होगी। नथिंग बट के या एवरीथिंग बट आए, नथिंग बट या एवरीथिंग बट के बाद में सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन या प्लूरल काउंटेबल नाउन आए तो फिर उसके साथ में सिंगुलर वर्ब ही यूज होती है। और वन ऑफ दी के बाद में अगर प्लूरल नाउन आए या प्लूरल प्रोनाउन आए, वन ऑफ ऑफ दी के बाद में प्लूरल नाउन आए या प्लूरल प्रोनाउन आए, लेकिन क्रिया सिंगुलर वर्ब ही यूज होगी, इतना ध्यान रखना। ये सब एग्जाम्पल दिए गए हैं। दी रिच का अर्थ अमीर लोग तथा दी पुअर का अर्थ गरीब लोग होता है। One of two criminals were sent to jail, इस तरीके से वन ऑफ या टू क्रिमिनल्स बहुवचन आए, लेकिन वर्ब जो है एक वचन वाली ही सही मानी जाएगी। वन या टू आए और उसके बाद प्लूरल कॉमन नाउन आए तो फिर प्लूरल वर्ब ही बताया था। वन ऑफ फिर दी आए, फिर प्लूरल नाउन या प्लूरल पर सर्वनाम आए तो फिर सिंगुलर वर्ब होगी, ये बताया था। रूल नंबर पैंतीस क्या कह रहा है? Little little a little the little का प्रयोग सेंटेंस के सब्जेक्ट के रूप में हो तो सिंगुलर वर्ब का प्रयोग इनके साथ करते हैं। Little is known about this man, subject के रूप में हो इनका little a little the little तो फिर सिंगुलर वर्ब। लिटिल का प्रयोग, लिटिल का प्रयोग नगण्य के नहीं के बराबर के अर्थ में होता है, मात्रा का बोध कराने के लिए। सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन के पहले क्वांटिटेटिव एडजेक्टिव के रूप में होता है या नेगेटिव मीनिंग रखता है। ए लिटिल का प्रयोग कुछ या थोड़ा के अर्थ में क्वांटिटिव का बोध कराने के लिए सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन के पहले क्वांटिटेटिव एडजेक्टिव के रूप में होता है या पॉजिटिव मीनिंग रखता है। और दी लिटिल का प्रयोग जो कुछ थोड़ा या पूरा का पूरा सब कुछ के मात्रा बोध कराने के लिए होता है और सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन के पहले क्वांटिटेटिव एडजेक्टिव के रूप में होता है या पॉजिटिव या निगेटिव मीनिंग रखता है। तो ये तो रूल नंबर पैंतीस तक कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट पार्ट में रूल्स आएंगे, नेक्स्ट पार्ट में नेक्स्ट रूल्स आएंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। Thanks for watching.